सभी को नमस्कार, स्वागत है आप सभी का learn and fun पे, जहां पे टीचर्स आपको दिल और दिमाग दोनों से पढ़ाते हैं। और आज हम लोग मिले हैं chemical bonding के लेक्चर नंबर सिक्स के लिए। लेक्चर नंबर फाइव में हम लोगों ने बहुत ही एक इंटरेस्टिंग चीज़ पढ़ी थी कि what is dipole moment, या उससे पहले हमने पढ़ा what is electric dipole, electric dipole का एक्चुअल मतलब क्या होता है और इलेक्ट्रिक डायपोल का इलेक्ट्रिक डायपोल मूवमेंट कैसे निकालते हैं। तो शायद आपके मन में एक सवाल रह गया हो कि यार इलेक्ट्रिक डायपोल मूवमेंट का क्या काम है, इससे क्या फ़ायदा है। तो आज आप शायद टाइटल से समझ गए हो कि आज हम इस चैप्टर की सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ में से एक पढ़ने वाले हैं। इंपॉर्टेंट कैसे, मतलब कि देखो क्या होता है ना, बच्चों के दिमाग में एक सवाल हमेशा रहता है कि इंपॉर्टेंट का मतलब क्या है। तो मेरे लिए हमेशा जब भी मैं चैप्टर पढ़ा रहा होता हूँ तो इंपॉर्टेंट का मतलब होता है जो लाइफ में आपके इंपॉर्टेंट होगा। मतलब कि ये टॉपिक्स ऐसे, कुछ टॉपिक्स ऐसे होते हैं जो जीवन भर आपका साथ नहीं छोड़ते। थोड़ा सा एक एग्जांपल ले लेते हैं, कोई भी एक प्रीवियस सालों के एग्जांपल से मैं बात करूं, जैसे कि आपने नाइन्थ क्लास में इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन सीखा, ये एक ऐसा टॉपिक है जो आपको अब जीवन भर काम आएगा। लेकिन कुछ टॉपिक्स ऐसे होते हैं जो हमें जीवन भर काम नहीं भी आते। जैसे एक चैप्टर आपने पढ़ा होगा नाइन्थ में, अगर आपको याद हो, क्रॉप प्रोडक्शन यानी इंप्रूवमेंट इन फूड रिसोर्सेज, वो एक ऐसा चैप्टर था जो ठीक है वहाँ पढ़ा हमने, वहीं पर लगभग ख़त्म भी हो गया, अब ज़्यादा आगे कहीं जाएगा नहीं। या कोई भी और एक्स वाई जेड चैप्टर में से कोई टॉपिक हो गया, Maths का कोई टॉपिक हो गया जो हम एक आध जगह पढ़ते हैं लेकिन फिर वो वहीं रह जाते हैं, जैसे यूक्लिड ज्योमेट्री हो गया, मतलब ठीक है आगे ना कहीं ना कहीं तो काम आता ही होगा, लेकिन साइंस वालों को क्या ही जोड़ा। अब आप ऐसे दिल पे मत लगाने के टॉपिक, मेरा कहने का मतलब समझो, कुछ टॉपिक्स ऐसे होते हैं जो हम पढ़ते तो है उनको उस साल, लेकिन वो जीवन भर हमारे काम में आते हैं। जैसे ऑर्गेनिक Chemistry इस साल आप पढ़ोगे, या टेंथ में आपने एक चैप्टर पढ़ा कार्बोनेट्स कंपाउंड, और अगर आप Chemistry की फील्ड में आगे जा रहे हो तो वो जीवन भर का आपके काम आने वाला है। तो ऐसे ही ये एक टॉपिक है पोलर और Nonpolar Substances जो आज हम पढ़ने वाले हैं, और ये भी आपको जीवन भर आपकी हेल्प जो है वो करने वाला है। आओ बात करते हैं कि what do you mean by polar और Nonpolar substance. लेकिन उससे पहले आपको पिछली क्लास थोड़ी सी याद होनी चाहिए। तो पिछली क्लास में हमने पढ़ा था कि पोलर सब सॉरी डायपोल मूवमेंट क्या होता है। तो जब दो इक्वल और अपोजिट चार्जेस एक दूसरे से एक सर्टन गैप पे बैठे होते हैं, पहली बात तो इसको हम इलेक्ट्रिक डायपोल कहते हैं। और इलेक्ट्रिक डायपोल में जब हम कोई भी एक चार्ज को, क्योंकि दोनों बराबर ही होते हैं, इनटू में उनके बीच के डिस्टेंस से मल्टीप्लाई कर देते हैं, तो उसको हमने इलेक्ट्रिक डायपोल मूवमेंट कहा था। और सबसे इंपॉर्टेंट बात, इलेक्ट्रिक डायपोल मूवमेंट एक वेक्टर क्वांटिटी थी जिसकी direction from positive charge to negative charge होती है according to chemistry. According to chemistry electric dipole moment या डायपोल मूवमेंट की जो डायरेक्शन होती है वो पॉजिटिव चार्ज से नेगेटिव चार्ज होती है। ये आज का सबसे यूज होने वाला कंसेप्ट होने वाला है, ठीक है जी। तो सबसे पहले आज हम बात करते हैं polar and nonpolar substances. ये वर्ड बहुत बार आगे जाके आप सुनोगे अपनी लाइफ में, लेकिन आओ बात करें कि पोलर और Nonpolar Substances क्या होते हैं, ठीक है जी। चलो सबसे पहले बात कर लेते हैं polar substances के। Polar substances, Polar substances क्या होते हैं भाई? तो substances having non zero dipole moment, having non zero dipole moment, बहुत शॉर्ट में लिख रहे हैं। polar substances वो होते हैं जिनका जो डायपोल मोमेंट होता है वो नॉन पोलर होता है, मतलब कि उनका कुछ डायपोल मोमेंट हमेशा से रहता है, वो नॉन पोलर होता है। एग्जाम्पल लेंगे ना तो आपको चीज़ें समझ में आएंगी, और ये polar substances आपको ज़्यादा बेहतर समझ में आएंगे जब आप नॉन पोलर पढ़ लेंगे, कंपैरिजन हो जाएगा ना। तो substances having non zero dipole moment, ऐसे सब्सटेंस जिनका डायपोल मोमेंट नॉन जीरो रहता है उन्हें हम लोग क्या बोल रहे हैं, पोलर। एग्जाम्पल के तौर पे या नॉन जीरो का मतलब क्या हो समझें, इसका एक एग्जाम्पल मैं आपको ले रहा हूँ, बहुत सिंपल से शुरुआत कर रहे हैं, एच सी एल। अब एच सी एल में एच है और सी एल है। मैंने आपको लास्ट क्लास में बताया था कि दुनिया के हर सब्सटेंस में आयनिक करेक्टर भी होता है और कोवलेंट करेक्टर भी होता है। अब एच सी एल की अगर बात कर लें तो एच पे जो चार्ज होता है वो आ, कहीं ना कहीं अगर ये आयनिक कंपाउंड होता तो एच पे चार्ज होता प्लस वन और सी एल पे होता माइनस वन, बट ये कोवलेंट होता है। बट कोवलेंट में भी एक इलेक्ट्रो पॉजिटिव होता है और एक इलेक्ट्रो नेगेटिव, ये हमने पीरियोडिक क्लासिफिकेशन में पढ़ा है। तो एच पे जो चार्ज आएगा कहीं ना कहीं वो पार्शियल पॉजिटिव आएगा। पार्शियल हम क्यों लिखते हैं, बिकॉज ये पूरा पॉजिटिव नहीं होता, कुछ पॉजिटिव होता है। और सी एल पे चार्ज पार्शियल नेगेटिव आ जाएगा, तो एच पे चार्ज पार्शियल पॉजिटिव आ जाएगा और सी एल पे चार्ज पार्शियल नेगेटिव आ जाएगा। अब डायपोल मोमेंट की डायरेक्शन क्या होती है? डायपोल मोमेंट की डायरेक्शन होती है from positive charge to negative charge, from positive charge to negative charge. तो ये डायपोल मोमेंट हो गया। आप मुझे सरल भाषा में बताओ कि जो टोटल डायपोल मोमेंट है क्या उससे कोई कैंसिल कर रहा है, मतलब क्या वो जीरो है या नॉन जीरो है? तो आंसर है नॉन जीरो है। मतलब यार एक फोर्स है मान लो, ये वैसे तो एक फोर्स गलत शब्द होगा बट समझाने के लिए बोल रहा हूँ। मान लो ये टेन न्यूटन की फोर्स है, तो एक ही तो फोर्स है, इसे कैंसिल आउट तो कोई कर नहीं रहा है, तो जो नेट डायपोल मोमेंट जिसको हम म्यू से दिखाते हैं वो तो नॉन जीरो आएगा ना, है ना। <clears throat> अगर नहीं समझ में आया तो मैं बताता हूँ। मान लो एक मॉलिक्यूल है जिसका भी हम एग्जाम्पल लेंगे, उसमें मान लो ये पार्शियल पॉजिटिव है और अभी हम दिखाएंगे कि यहाँ पे पार्शियल नेगेटिव आ गया और यहाँ पे पार्शियल नेगेटिव आ गया। मान लो एक ऐसा मॉलिक्यूल है, तो उसमें एक डायपोल हो गया पॉजिटिव से नेगेटिव और एक और डायपोल हो गया पॉजिटिव से नेगेटिव, तो एक दूसरे को कैंसिल आउट कर रहे हैं, तो ये अलग बात हो गई, यहाँ पे कैंसिल आउट हो रहा है। लेकिन यहाँ पे पहली बात तो कोई किसी को कैंसिल ही नहीं कर रहा है ना, और अगर कैंसिल करे भी तो नेट जीरो नहीं आना चाहिए। अगर नेट जीरो आ गया तो फिर ऐसा गड़बड़ हो जाएगी। polar substances वो होते हैं जिनका net dipole moment non zero होता है। समझ में नहीं आया तो अभी मैं आपको और एग्जांपल्स दे रहा हूँ, थोड़ा सब्र रखेंगे बस, ठीक है ना। जब मैं नॉन पोलर पढ़ा दूंगा तब समझ ना आए तो आप बताना, ठीक है। एच टू ओ, अब एच टू ओ में एच टू ओ की शेप कैसी होती है ये हम लोग हाइब्रिडाइजेशन या फिर वी एस ई पी आर से बना चुके हैं। लोन पेयर में अभी नहीं दिखा रहा हूँ क्योंकि उसका कोई काम नहीं है।
अब O पे हम सब जानते हैं नेगेटिव होता है, O is negative और H इसके मुकाबले में पॉजिटिव रहता है, ठीक है जी। अब आप इस डायग्राम को देखो अगर, तो आप मुझे बताओ व्हाट इज दी, पहली बात तो कितने डायपोल हैं इसके पास, तो दो डायपोल दिख रहे होंगे, एक ये रहा और एक ये रहा। अब डायपोल मोमेंट के डायरेक्शन के बारे में बात करते हैं, तो एक डायपोल मोमेंट आ गया, ये रहा पॉजिटिव से नेगेटिव, और एक डायपोल मोमेंट ये रहा पॉजिटिव से नेगेटिव, है ना भाई। तो ये दो डायपोल मोमेंट आ गए। अब ये दो डायपोल मोमेंट एक दूसरे से ऐसे हैं। Physics कहते हैं कि दो वेक्टर्स एक दूसरे को तब कैंसिल कर सकते हैं जब वो एक दूसरे से ऑपोजिट हो, यानी कि 180, चाहे ऐसे हो चाहे ऐसे हो, जीरो हो या 180 हो, तो दो वेक्टर एक दूसरे को कैंसिल तब कर सकते हैं जब वो एक दूसरे के ऑपोजिट हो बेसिकली, है ना। लेकिन यहाँ पे आप देख सकते हैं कि दो वेक्टर्स एक दूसरे से ऑपोजिट नहीं है, अपोजिट नहीं है तो नेट डायपोल मोमेंट यहाँ पे भी जीरो नहीं आने वाला, क्योंकि एक दूसरे को कैंसिल आउट नहीं करेंगे। तो ये भी हो गया एक नॉन polar substance, है ना। ऐसे अगर मैं आपको एक और एग्जांपल दूं, आखिरी एग्जांपल, फिर जब मैं आपको नॉन पोलर समझाऊंगा ना तो आपको ज्यादा मजा आएगा। अभी तो हम बात कर रहे हैं polar substances की। polar substance कौन? जिनका net dipole moment non zero है, मतलब जीरो नहीं है, ठीक है जी। NH3 का एग्जांपल लेते हैं। अगेन NH3 की शेप भी हम लोग पहले बना चुके हैं हाइब्रिडाइजेशन से, अभी के लिए मैं ऑल दो लोन पेयर भी होता है लेकिन उसका कोई काम नहीं। अब NH3 में कौन पॉजिटिव और कौन नेगेटिव, तो ऑब्वियस है कि FON नाइट्रोजन हमारी Chemistry का थर्ड सबसे इलेक्ट्रोनेगेटिव सब्सटेंस है आफ्टर फ्लोरीन और ऑक्सीजन, तो नाइट्रोजन नेगेटिव ही होगा। और हाइड्रोजन पे पार्शियल पॉजिटिव, हाइड्रोजन पे पार्शियल पॉजिटिव और हाइड्रोजन पे पार्शियल पॉजिटिव आ जाएगा। अब अगर इस हिसाब से बात करें तो मैं अगर डायपोल मोमेंट्स की डायरेक्शन बताऊं तो डायपोल मोमेंट की डायरेक्शन कहां से कहां होती है? From positive to negative, from positive to negative, from positive to negative, from positive to negative. अब हमारे पास दो वेक्टर ऐसे, एक ऐसे, तो ये तीन वेक्टर आ गए, ये तीन वेक्टर आ गए। आप मुझे बताओ क्या ये तीन वेक्टर एक दूसरे को कैंसिल कर पाएंगे? नहीं। देखो अगर आपको नहीं पता है तो कहीं पे लिख लीजिए, मैं हटा दूंगा, लेकिन दो वेक्टर्स एक दूसरे को कैंसिल तब करते हैं जब उनके बीच में एंगल 180 डिग्री हो। तीन वेक्टर्स एक दूसरे को कैंसिल तब करते हैं जब उनमें एंगल 120 डिग्री हो। और ऐसे ही चार वेक्टर्स एक दूसरे को कैंसिल तब करते हैं जब उनके बीच में एंगल 90 90 90 डिग्री हो। तो ये कहीं पे आप चाहे लिख लो, मैं हटा रहा हूँ इसको, लेकिन अगर दो वेक्टर्स को एक दूसरे को कैंसिल करना और वो इक्वल है तो तब हो पाएगा जब एंगल 180 होगा। तीन वेक्टर्स को एक दूसरे को कैंसिल करना तो वो तब हो पाएगा जब उनके बीच में जो एंगल है वो 120 होगा। और चार वेक्टर एक दूसरे को कैंसिल तब कर पाएंगे जब उनके बीच में एंगल 90 डिग्री होगा। तो इस हिसाब से आपको ये बात समझनी है कि कौन सा वेक्टर किसको कब कैंसिल करेगा, ठीक है जी। ये बात आप कहीं पर स्टेटमेंट की फॉर्म में कंप्लीट अपनी भाषा में लिख लीजिएगा, क्योंकि ये बहुत काम आने वाली है Physics में भी, Chemistry में भी। जब से हम यहाँ पे देखो ये तीन वेक्टर्स हैं, ये तीन वेक्टर्स एक दूसरे के साथ 120 डिग्री पे थोड़ी है। 120 तो मतलब है पंखे की पंखड़ियां जैसा होता है, एक इधर है, एक इधर है, एक इधर है, तो ये तो ऐसा नहीं है। तो यहाँ पे भी आपको जो नेट डायपोल मोमेंट मिलेगा यहाँ पे भी जो आपको नेट डायपोल मोमेंट मिलेगा वो नॉन जीरो मिलेगा। तो ये सब्सटेंस हो गए पोलर। तो ये तीनों सब्सटेंस आपके लिए पोलर हैं। पोलर क्यों है? क्योंकि कुछ भी करके इनका जो टोटल डायपोल मोमेंट है वो जीरो नहीं आ रहा है, नॉन जीरो आ रहा है। और अगर आपको अभी भी ये समझ में नहीं आया है तो अब तो बिल्कुल आ जाएगा जब आपको पढ़ाया जाएगा nonpolar substances. अब nonpolar substances कौन से सब्सटेंसेस होते हैं भाई? तो सब्सटेंसेस हैविंग जीरो डायपोल मोमेंट, ऐसे सब्सटेंसेस जिनका डायपोल मोमेंट जीरो हो। अब <clears throat> डायपोल मोमेंट जीरो दो तरीके से हो सकता है कि पहला कि आपके पास डायपोल मोमेंट है ही नहीं। यार देखो डायपोल मोमेंट जीरो ऐसे भी तो हो सकता है कि आपके पास डायपोल है ही नहीं। <clears throat> दूसरा, आपके पास डायपोल तो हैं, डायपोल मोमेंट तो हैं, लेकिन वो एक दूसरे को कैंसिल आउट कर रहे हैं। मैं आपको दोनों के एग्जांपल देता हूँ। जैसे कि पहला, सबसे पहला एग्जांपल मान लो सी एल टू। अब सी एल टू में कोई पार्शियल पॉजिटिव नहीं होता, कोई पार्शियल नेगेटिव नहीं होता, हो भी नहीं सकता यार, क्योंकि दोनों सी एल हैं, कोई एक ज़्यादा पॉजिटिव एक ज़्यादा नेगेटिव, ऐसा तो हो नहीं सकता, कॉमन सेंस की बात है। तो इसलिए यहाँ पे तो डायपोल ही नहीं बना, और अगर डायपोल ही नहीं बना तो ये तो कॉमन सेंस की बात हो गई कि इनका जो डायपोल मोमेंट है वो जीरो आ जाएगा, है ना भाई। और वहीं पे अगर मैं बात करूं, बहुत अच्छा एग्जांपल ले रहा हूं मैं सी ओ टू, ध्यान से सुनना। अब सी ओ टू की शेप अगर आपको याद हो तो ये ऐसी होती है लीनियर, हाई हाइब्रिडाइजेशन में हमने पढ़ा था लीनियर शेप। अब सी ओ टू में सबसे पहले तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताओ, टाइम स्टैम्प हो रहा है ग्यारह मिनट चालीस सेकेंड पचास सेकेंड के आसपास। टाइम स्टैम्प पे बताओ मेरे को कि सी ओ टू में कौन पार्शियल पॉजिटिव और कौन पार्शियल नेगेटिव, जल्दी से आंसर लिखो, क्योंकि अगर आप अभी तक यही नहीं पता लगा पा रहे हो तो फिर आप तो गल-, गलत कर दोगे सब कुछ, है ना। लिख दिया कौन पार्शियल पॉजिटिव और कौन पार्शियल नेगेटिव, छेती छेती लिखो, जल्दी जल्दी लिखो भाई, कौन पार्शियल पॉजिटिव और कौन पार्शियल नेगेटिव। हाँ जी डन है, ओके। चलो आई होप आपने लिखा हो कि भाई ऑक्सीजन जो है वो पार्शियल नेगेटिव रहेगा, क्योंकि केमिस्ट्री का आफ्टर फ्लोरीन सबसे ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट ऑक्सीजन ही है, तो ऑटोमेटिकली कार्बन जो है वो पार्शियल क्या हो जाएगा, पॉजिटिव। अब इंटरेस्टिंग बात यह है कि जो डायपोल मोमेंट की डायरेक्शन होती है वो पॉजिटिव से नेगेटिव होने की वजह से एक डायपोल मोमेंट इसका यहाँ हो गया और एक डायपोल मोमेंट इसका यहाँ हो गया, तो इसकी वजह से देखा क्या हुआ, दोनों डायपोल मोमेंट ने एक दूसरे को कैंसिल आउट कर दिया। अब अगर दोनों डायपोल मोमेंट्स ने एक दूसरे को कैंसिल आउट कर दिया तो नेट डायपोल मोमेंट क्या हो गया आप मुझे बताओ। तो नेट डायपोल मोमेंट हमारे पास जीरो आ गया, तो नेट डायपोल मोमेंट हमारे पास जीरो आ गया। ये बात आपको ध्यान में रखनी होगी, ठीक है जी। और ऐसे अगर मैं तीसरे एग्जाम्पल लूँ लाइक बी एफ थ्री, हमने इसकी भी हाइब्रिडाइजेशन निकाली थी और वो ट्राइगोनल प्लेनर आई थी। और बी एफ थ्री की अगर मैं हाइब्रिडाइजेशन निकालता हूँ तो ये बी है, यहाँ हमारे पास एफ आ गया, यहाँ हमारे पास एफ आ गया और यहाँ हमारे पास एफ आ गया, ठीक है जी। अब बताओ भाई, अगेन यहाँ तो शायद पूछने वाली बात नहीं है। वैसे ना मैं जब ऑफलाइन में या अपने ऑनलाइन बैचेस में पढ़ाता हूँ तो मैं कुछ वर्ड्स यूज़ करता हूँ जिनकी मुझे आदत है, पर मुझे डर रहता है कि ये मैं ऑनलाइन में वर्ड यूज़ ना कर दूँ, क्योंकि यार ऑनलाइन में बहुत कंट्रोवर्सी सी हो जाती है ना। अभी मैं आ, संदीप महेश्वरी जी के शो पे गया था, मेरा सेशन हुआ था वहाँ, तो आ, वहाँ पे भी ऐसा ही हुआ। वहाँ पे भी बच्चे बैठे होते हैं, सवाल वाल पूछते हैं, तो मेरे मुँह से कुछ शब्द निकल गए, तो मैंने <laughs> उनको बोला कि प्लीज़ आप ये काट दीजिएगा, कट कर दीजिएगा। वैसे उन्होंने खुद ही कहा कि हाँ ये वर्ड्स हम लोग काट देंगे, आ, शायद काट ही देंगे, क्योंकि वो वो चीज़ें नहीं, कभी कभार ऐसा होता है कि क्या होता है ना, हम ऑफलाइन में पढ़ा रहे हैं, हमारे पेड बैच में पढ़ा रहे हैं, तो वहाँ पे ना बच्चे मतलब ठीक है समझ नहीं, क्योंकि वो हम पढ़ा रहे हैं, लेकिन यहाँ पे मैं एक ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे पढ़ा रहा हूँ तो वो वर्ड्स कभी कभार, जैसे अब मैं अपने बच्चों को ऐसे बोलता हूँ कि लल्लू बच्चे, है ना, तो आ, वो इन अ फनी वे होता है, मतलब कि लल्लू का मतलब पढ़ाई में लल्लू है ये, या इसने इतने अच्छे बेसिक क्वेश्चन का आंसर नहीं दिया, या फिर कभी कभार मैं बोलता हूँ कि यार ये कितना गरीब है, तो मैं हमेशा बहुत सारे वीडियोस में बोल चुका हूँ कि गरीब से मेरा कहने का मतलब फाइनेंशियली गरीब नहीं होता है, गरीब से मेरा कहने का मतलब मैं हमेशा उनको पढ़ाई में गरीब बोलता हूँ। मैंने बहुत जगह वीडियो में बोला है, एक बार मैंने पेंडुलम की वीडियो डाली थी साइंस एंड फन पे, तो वहाँ पे मैंने बोला था कि यार ये बच्चा कितना गरीब है, देखो आंसर नहीं दे पा रहा, तो वो बड़े दो चार लोग थे जो ऑफेंसिव हो गए थे, बट मैंने उसमें साफ साफ लिखा था, जैसी वो लाइन आई थी मैंने वहाँ लिखा था कि प्लीज़ आप समझना कि मैं गरीब, पढ़ाई में गरीब बोलता हूँ किसी को, ऑब्वियस बात है ना, ऐसा नहीं होता है। तो तो लोग थोड़ा सा गलत वे में चीज़ों को समझ लेते हैं, इसलिए थोड़ा ध्यान रखना पड़ता है ऑनलाइन में पढ़ाते हुए, तो वर्ड्स यूज़ ना हो। बाकी मुझे लगता है आजकल थोड़ा चिल है बच्चे, है ना, थोड़ा समझते हैं, होते हैं एक आध परसेंट लोग, एक्चुअली पता है ऑफेंसिव वो भी नहीं हुए होते हैं, एक आध परसेंट लोग भी, उनको भी बस बहाना चाहिए होता है किसी भी चीज़ को पकड़ने का। अब यूट्यूब पे बहुत कॉन्ट्रोवर्सीज हो रही हैं, आप देख ही रहे हो एडटेक प्लेटफॉर्म्स के बीच में। तो मुझे ऐसा लगता है कि यार हमें अपना काम करते रहना चाहिए, मुश्किलें हर्डल्स तो लाइफ में आते ही। देखो मैं वैसे तो मैं बहुत छोटा मुंह बड़ी बात हो जाएगी कि वो चलो हम उन उन उनकी बात नहीं करेंगे। मुझे लगता है हर एक इंसान अपने अपने एक्सपेक्ट से सही भी होता है और किसी और के एक्सपेक्ट में वो गलत भी होता है, है ना। मैं एक लाइन है ना वो कि हर एक इंसान किसी की किताब में, किसी की जीवन की किताब में हीरो है, तो किसी के जीवन की किताब में विलन भी है। और हर एक इंसान, ऐसा कोई इंसान नहीं होगा जो कि हर एक इंसान के हर एक जीवन में एक हीरो का रोल अदा करता हूँ। मैं तो ऐसे इंसान को नहीं जानता, मैं तो भगवान को भी नहीं जानता। भगवान के भी किसी ना किसी की किताब में एक विलन है। बहुत सारे लोगों को मैं जानता हूँ जिन जो जो ऐसा बोलते हैं कि भगवान नहीं होते हैं, भगवान ने तो हमारे साथ बुराई किया। तो यार जब भगवान किसी की लाइफ में सबकी लाइफ में हीरो नहीं हो सकता तो इंसान तो हो ही नहीं सकता ना, आप समझो बात को। तो ये जीवन है, इसको ये चलता रहता है और चीज़ें इंसान लाता है, भूल जाते हैं। चलो, ओहो बहुत बहुत संदीप महेश्वरी लाइट। <laughs> लेकिन अगर मैं ऐसे पूछूं कि बी एफ थ्री में कौन पार्शियल पॉजिटिव कौन पार्शियल नेगेटिव, तो ये कॉमन सेंस की बात है कि फ्लोरीन इज नेगेटिव, इससे ज़्यादा नेगेटिव कोई है ही नहीं भाई, इस जैसा कोई नेगेटिव नहीं है, तो यहाँ तो सवाल नहीं पैदा होता। अब पता हो अगर मैं बी एफ थ्री में डायपोल मोमेंट्स की डायरेक्शन यहाँ पे बनाता हूँ तो यहाँ से हो गया पॉजिटिव से नेगेटिव, पॉजिटिव से नेगेटिव, पॉजिटिव से नेगेटिव, तीनों वेक्टर्स के बीच में एंगल 120 आ जाएगा पंखे की तरह, और 120 आ जाएगा तो ये एक दूसरे को कैंसिल आउट कर देंगे, और अगर इन्होंने एक दूसरे को कैंसिल आउट कर दिया तो नेट डायपोल मोमेंट जो है वो हमारा जीरो आ जाएगा। तो ऐसे सब्सटेंसेस जिनका नेट डायपोल मोमेंट जीरो आ जाए या हो ही ना, उन्हें हम बोल देते हैं nonpolar substances. क्या बोल देते हैं भाई? Nonpolar substances. तो ये बहुत बेसिक सी बात है कि पोलर और nonpolar substances क्या होते हैं। अब अब आप सोच रहे हो कि ठीक है, हमने अब हमें ये समझ में आ गया कि हमने डायपोल मोमेंट क्यों पढ़ा था, उससे हम ये पता लगा सकते हैं कि पोलर और nonpolar substance क्या होते हैं। बट अब आपके मन में एक और सवाल उठ गया होगा कि अब ये पोलर और nonpolar substances का हम क्या करेंगे। वो इस चैप्टर की पढ़ाई नहीं है, वो आगे जाके आएगी। जैसे कि बहुत सारी जगह पे आपको लिखा मिलेगा कि पानी अपने अंदर polar substances को घोल सकता है, या Physics में हम लोग पढ़ेंगे कि यार इसके अंदर ये कैपेसिटर के अंदर ये polar substance भर दो, ये nonpolar substance भर दो, या दो चार्जेस के बीच में polar substance आ गया। तो अब ये वर्ड ना आपके जीवन का हिस्सा बन जाएगा। मतलब ये एक ऐसा वर्ड हो गए हैं दोनों जो आपकी लाइफ में किसी भी चैप्टर में कहीं पे भी काम आ जाएंगे। मतलब ये कोई टॉपिक बन के नहीं आएंगे, अब ये वर्ड्स हैं, ये वर्ड्स बन के आएंगे कि यार एक क्वेश्चन लिखा हुआ आएगा, क्वेश्चन में लिखा आएगा कि दिस सब्सटेंस इज पोलर, तो आपको पता होना चाहिए कि पोलर का मतलब क्या है, डायपोल मोमेंट। जैसे एक चैप्टर है Chemistry में हाइड्रोजन, आप ही का किताब सेकंड में, तो उस चैप्टर के अंदर हमें पानी की बहुत सारी प्रॉपर्टीज पढ़नी है। तो वहाँ पे एक प्रॉपर्टी आएगी कि पानी खुद पोलर है और अपने अंदर पोलर चीज़ों को डिजोल्व कर सकता है। तो वहाँ पे वो पोलर वर्ड बोलते आपके दिमाग में आना चाहिए, अच्छा पोलर का मतलब जिसके पास एक सर्टन डायपोल मोमेंट है, और नॉन पोलर का मतलब जिसके पास एक सर्टन डायपोल मोमेंट नहीं है। ठीक है जी। अब मैं आपको होमवर्क आगे पढ़ रहे हैं हम, ऐसा नहीं है क्लास खत्म हो गई, लेकिन मैं आपको होमवर्क में कुछ मॉलिक्यूल्स दे रहा हूँ जिनके बारे में आपको बताना है कि ये पोलर है या नॉन पोलर है। ठीक है जी, ये पोलर है या नॉन पोलर है। जैसे कि कुछ मॉलिक्यूल में आ गए हमारे पास O two, P H three, H two S, A L C L three and S O two. इन मॉलिक्यूल्स के बारे में आपको बताना है कि ये पोलर हैं या नॉन पोलर हैं, ये सब्सटेंसेस जो है वो पोलर है या नॉन पोलर है, इनके बारे में आपको बताना है। ठीक है जी, कूल है, आगे बढ़ रहे हैं, डन। तो यहाँ से आपको अगर याद हो तो हमारे इस चैप्टर में मैंने आपको बताया था कि तीन थ्योरीज होती हैं, उसमें से हमने एक थ्योरी यानी कि वीबीटी वैलेंस बॉन्ड थ्योरी, फिर सेकेंड थ्योरी वीएसईपीआर यानी कि valence shell electron pair repulsion theory, और आज last molecular orbital theory, molecular orbital theory. अच्छा, मैंने यहाँ पे आपसे एक बात करना चाहूँगा बच्चों, बहुत सिंपल सी बात है कि आ, कई बच्चों को अगर कई कोई कोई आप में से एनसीईआरटी को फॉलो करते करते पढ़ रहा है तो आ, ये बात ध्यान रखिएगा कि हम एनसीईआरटी को ही फॉलो करते हैं। पहली बात तो मेरी आदत है, मैं किसी भी चीज़ से देख के या आ, किताब से नहीं पढ़ा सकता, मतलब ठीक है ना, बट हम फॉलो एनसीईआरटी ही करते हैं। मतलब मेरे सामने कोई किताब विताब नहीं खुली होती, सब एरिया खाली है भाई, कहीं आप सोचो कुछ किताब विताब खोल के पढ़ाते हैं, नहीं नहीं यार, दस बारह साल पंद्रह साल हो गए एक ही चीज़ पढ़ाते हुए, तो अब तो वो रट गई है। लेकिन पॉइंट क्या है, Molecular Orbital Theory जो है, कई बच्चे कहते हैं कि वीएसईपीआर हमारे किताब में पहले लिखी हुई है और वीबीटी बाद में, लेकिन आपने ऐसा नहीं होता है। मैं मुझे ऐसा लगता है कि वीबीटी पहले करनी चाहिए और वीएसईपीआर बाद में, ताकि आप ये समझ पाओ कि कैसे इलेक्ट्रॉन के पेयर्स के बीच में रिपल्शन को वीबीटी ने इंक्लूड नहीं किया लेकिन वीएसईपीआर ने करा और नई शेप्स दे दी। वो अलग बात है कि पहले वीएसईपीआर आया या वीबीटी आया, ठीक है ना। ऐसे Molecular Orbital Theory इस चैप्टर में कहाँ आ रहा है, किस सीक्वेंस में आ रहा है, उसको छोड़ो, हम इसको आज पढ़ रहे हैं। अच्छा, नोटिस करो आप, वीबीटी में हमने और वीएसईपीआर में हमने हर प्रकार के मॉलिक्यूल्स को लिया, लेकिन हमने मॉलिक्यूल्स ऑफ एलिमेंट तो लिए ही नहीं। मॉलिक्यूल्स ऑफ एलिमेंट मतलब C L two, B R two, F two, I two, N two, ये सब तो हमने लिए ही नहीं। ना इनके लिए हमने वीबीटी पढ़ी है और ना ही हमने इनके लिए वीएसईपीआर पढ़ी है। इनके लिए आते हैं हमारे पास Molecular Orbital Theory. अब Molecular Orbital Theory को मैं एक पहले तो एक बहुत अलग तरीके से आपको समझाना चाहूंगा, उसके बाद हम मेन एनसीईआरटी के फॉर्मेट पर चलेंगे। According according to molecular orbital theory, जब दो सिमिलर मॉलिक्यूल्स एक दूसरे के ऊपर ओवरलैप होते हैं, when similar atoms overlap each other to form covalent bonds, Two types of electron arrangement, जिसको आप कह सकते हो ऑर्बिटल्स, आर फॉर्म्ड या कैन बी फॉर्म्ड। और वो दो ऑर्बिटल्स कौन कौन से होते हैं? पहला होता है बॉन्डिंग ऑर्बिटल और दूसरा होता है एंटी बॉन्डिंग ऑर्बिटल। नाम सुने होंगे शायद। पहला होता है बॉन्डिंग ऑर्बिटल और दूसरा होता है एंटी बॉन्डिंग ऑर्बिटल। आओ इसके बारे में बात करते हैं कि बॉन्डिंग ऑर्बिटल और एंटी बॉन्डिंग ऑर्बिटल क्या होते हैं, ठीक है। ये जो मैं आपको अब करवाने जा रहा हूँ बस एक समझाने का एक मॉडल है, हाइपोथेटिकल तरीका है, उसको दिल पे मत लगाना, एनसीईआरटी में ढूंढना ही मत। लेकिन मैं इसको इस तरीके से समझाता हूँ कि किस तरीके से हम पहले बात तो बॉन्डिंग और एंटी बॉन्डिंग को हम समझ सकते हैं। तो अगर कोई मॉलिक्यूल ऑफ एलिमेंट जैसे C L two, B R two, F two, I two, N two, जो सेम एटम से मिलकर बनते हैं उनको मॉलिक्यूल ऑफ एलिमेंट कहते हैं। वो लोग जब एक दूसरे के ऊपर ओवरलैप होते हैं तो दो प्रकार के बॉन्ड्स वो फॉर्म कर सकते हैं, दो प्रकार के सॉरी ऑर्बिटल्स वो फॉर्म कर सकते हैं, बॉन्डिंग और एंटी बॉन्डिंग। जैसे अगर आपको याद हो तो वीबीटी में हमने पढ़ा कि जब कोई दो एटम्स एक दूसरे के ऊपर ओवरलैप होते हैं तो कोवलेंट बॉन्ड भी दो प्रकार के होते हैं, सिग्मा और पाई, याद है ना। ऐसे यहाँ पे भी हम पढ़ेंगे कि दो प्रकार के ऑर्बिटल्स फॉर्म हो सकते हैं, बॉन्डिंग और एंटी बॉन्डिंग। पहले अगर बात करें बॉन्डिंग ऑर्बिटल की, तो बॉन्डिंग ऑर्बिटल्स में पहली बात तो एक प्रॉपर्टी आपको समझनी है कि बॉन्डिंग ऑर्बिटल्स में लेस एनर्जी लेकिन मोर स्टेबिलिटी होती है। मैं आपको शायद ये बहुत बार पढ़ा चुका हूँ कि Chemistry में एक बहुत बड़ा नियम है, बहुत बड़ा लॉ, लॉ तो नहीं कहूँगा, बहुत बड़ा एक फैक्ट है कि जितनी कम एनर्जी होगी उतनी ज़्यादा स्टेबिलिटी होगी। ये थर्मोडायनेमिक्स में आप देखोगे एक लॉ बन के भी आएगा, बट अभी तक जब तक हम थर्मोडायनेमिक्स में नहीं पहुंचते, जिसकी एनर्जी कम होगी ना, जिसकी भी एनर्जी कम होगी उसकी स्टेबिलिटी ज़्यादा होगी, और जिसकी स्टेबिलिटी कम है तो समझ जाओ उसकी एनर्जी ज़्यादा है। तो उल्टा भी बॉन्डिंग ऑर्बिटल्स में लेस एनर्जी होती है लेकिन मोर स्टेबिलिटी होती है। अब ये कैसे समझोगे, मतलब बॉन्डिंग ऑर्बिटल को हम समझें कैसे? तो देखो भाई, ये हमारे पास एक एटम है जिसमें बीच में न्यूक्लियस है और आसपास इलेक्ट्रॉन है। ऐसे ही एक और एटम है, क्योंकि हम मॉलिक्यूल्स ऑफ एलिमेंट्स के बारे में बात कर रहे हैं तो ये हमारे पास एक और एटम है, सिमिलर है, ठीक है ना। अब ये दोनों एक दूसरे के ऊपर जब ओवरलैप होते हैं तो according to MOT theory, molecular orbital theory, एक ऑर्बिटल बन सकता है। वो कैसा हो सकता है कि उसमें बीच में इलेक्ट्रॉन्स आ जाएं और आसपास प्रोटॉन का क्लाउड आ जाए। समझने वाली बात क्या है कि जब ऑर्बिटल बॉन्डिंग वाले फॉर्म होते हैं तो बीच में नेगेटिव चार्ज का क्लाउड आ जाता है। ये एक्चुअली में ऐसा होता है, बस शेप में थोड़ी सी और बना रहा हूं, बट ये एक्चुअली में ऐसा होता है, बीच में आ जाते हैं इलेक्ट्रॉन्स और आसपास प्रोटॉन क्लाउड आ जाते हैं, तो इनसे एक नया ऑर्बिटल बनता है जिसको बॉन्डिंग ऑर्बिटल कहते हैं। अब मैं आपसे पूछूं कि बॉन्डिंग ऑर्बिटल स्टेबल है या अनस्टेबल है, तो ये सवाल ही गलत है जब तक मैं आपको एंटी बॉन्डिंग नहीं दिखाऊंगा, जब तक मैं आपको एंटी बॉन्डिंग नहीं। यार देखो, बड़ा अच्छा कंपैरिजन मैं आपसे करूं कि मेरे पास ना एक ग्लास पड़ा हुआ है यहाँ पे जिसमें पानी है, पीने के लिए रखता हूँ। हम्म। आप मुझे बताओ कि ये जो ग्लास है इसकी लंबाई बड़ी है छोटी है? ऐसे पड़ा हुआ था तो मैंने ऐसे एग्जाम्पल लेने के लिए लिया, तो ये सवाल ही गलत है। अब आप कहो कि सर ये ग्लास तो बड़ा है, ये ग्लास तो छोटा है, तो अगर मैं इसके सामने यहाँ पे एक और कॉफ़ी का मेरे पास ये कांच का ग्लास पड़ा हुआ है, अब अगर आप कंपेयर करें तो ये वाला ग्लास लंबाई में छोटा लगने लग जाएगा आपको, ये वाला बड़ा। और अगर मैं यहीं पे चाय वाला ग्लास ले आऊँ, वो कागज़ वाला, तो ये वाला आपको जो है वो बड़ा लगने लग जाएगा। तो ऑब्वियस सी बात है यार, अब अगर आप ऋतिक रोशन के सामने खड़ा कर दोगे शाहिद कपूर जी को, ऑल्दो दोनों ही बहुत कमाल के एक्टर्स, शाहिद कपूर मेरे फेवरेट एक्टर भी हैं, लेकिन अगर आप ऋतिक रोशन जी के सामने शाहिद कपूर जी को खड़ा कर दो तो शाहिद कपूर जी की हाइट आपको छोटी लगेगी और ऋतिक रोशन जी बहुत बड़े लगेंगे। लेकिन वहीं पर ऋतिक रोशन जी के सामने आप ग्रेट खली जी को खड़ा करो तो फिर ऋतिक रोशन जी कुछ नहीं लगेंगे। तो ये तो कंपैरेटिव वर्ड्स हुए ना। बिल्कुल ऐसे ही आप अभी नहीं जज कर सकते, बिल्कुल भी जज नहीं कर सकते कि ये वाला ऑर्बिटल स्टेबल है या अनस्टेबल है। देखने में अच्छा लग रहा है बिकॉज पॉजिटिव के साथ नेगेटिव है, पॉजिटिव के साथ नेगेटिव है, सब एक दूसरे को अट्रैक्ट करके रखेंगे। लेकिन ये ज़्यादा स्टेबल है या कम स्टेबल है ये तो तब पता चलेगा जब हम यही पढ़ाई किसके लिए करेंगे, एंटी बॉन्डिंग के लिए। ठीक है जी, तो यहाँ पे अगर हम बात करें antibonding orbitals की, antibonding orbitals की, तो antibonding orbitals में क्या होता है, antibonding orbitals में क्या होता है कि <clears throat> लेस स्टेबिलिटी होती है क्योंकि इनके पास ज़्यादा एनर्जी होती है। लेस स्टेबिलिटी होती है क्योंकि इनके पास ज़्यादा एनर्जी होती है। अब इनको समझने के लिए ये हमारे पास न्यूक्लियस है, इसके आसपास इलेक्ट्रॉन्स हैं, ये हमारे पास न्यूक्लियस है, इसके आसपास इलेक्ट्रॉन्स हैं। अब जब ये एक दूसरे के ऊपर ओवरलैप हुए तो इन्होंने कौन सा ऑर्बिटल, अगर मान लो कौन सा ऑर्बिटल बनाया, एंटी बॉन्डिंग, तो एंटी बॉन्डिंग में क्या होता है, इलेक्ट्रॉन्स का क्लाउड ऐसे ऐसे आधा आधा बढ़ जाता है और इधर हमारे पास प्रोटॉन क्लाउड यानी पॉजिटिव चार्ज और इधर पॉजिटिव चार्ज आ जाता है। अब आप ध्यान से <clears throat> इन दोनों को कंपेयर करो, इन दोनों को, और मुझे देख के कमेंट सेक्शन पे आप बताओ इनमें प्लीज सारी पढ़ाई बॉन्डिंग एंटी बॉन्डिंग की जो हमने पढ़ाई है वो छोड़ दो, आप इन दो डायग्राम को देख के बताओ आपके हिसाब से कौन ज़्यादा स्टेबल है और कम, बाकी सारी बातें छोड़ दो, जल्दी बताओ।
हम्म, बाकी सारी कहानियां छोड़ दो, मैं इतना बताओ कि आपको ये दोनों डायग्राम्स देख के, ये वाला डायग्राम और ये वाला डायग्राम, इनका ऑर्बिटल डायग्राम देख के आपको क्या लग रहा है कौन ज़्यादा स्टेबल है? तो ऑब्वियस है बॉन्डिंग वाला। क्यों? रीजन है उसका ना, एंटी बॉन्डिंग के केस में अगर आप ध्यान से देखें तो पॉजिटिव के सामने पॉजिटिव आ गया, देख रहे हो ना आप, एंटी बॉन्डिंग को अगर आप ध्यान से देखो तो पॉजिटिव के सामने पॉजिटिव आ गया। अब पॉजिटिव के सामने पॉजिटिव आने की वजह से ये एक दूसरे को रिपेल कर लेते हैं, और रिपेल करेंगे तो फिर ये अनस्टेबल होते चले जाएंगे, है ना। प्लस पॉजिटिव नेगेटिव से अट्रैक्ट होगी और दूर जाएंगे। ऑर्बिटल स्टेबल कब माना जाएगा? जब वो सस्टेन्ड रहे, एक साइज में रहे, एक जगह पे रहे। लेकिन यहाँ तो ये एक दूसरे को रिपेल करके बल्कि एक दूसरे से दूर भाग रहे हैं, और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये पास रहना चाहते हैं। अब आपके मन में एक सवाल आएगा कि अगर बॉन्डिंग ऑर्बिटल ही बड़ी बढ़िया है, बॉन्डिंग वाला ही ज़्यादा स्टेबल है, तो फिर कोई मॉलिक्यूल आपस में ओवरलैप होके एंटी बॉन्डिंग क्यों बनाना चाहेंगे? तो यार यही तो बात होती है ना, ये इसी को तो बोलते हैं मजबूरी। अब आप याद करो सिग्मा और पाई बॉन्ड में कौन सा बॉन्ड स्टेबल था? कॉमन सेंस की बात है सिग्मा। फिर वो पाई क्यों बना रहा है? क्योंकि जब कोई एक सिग्मा बन जाता है तो उसके बाद पाई ही बनाना पड़ता है, सिग्मा नहीं बनाया जा सकता, वो मजबूरी हो जाती है। मैंने आपको ओवरलैपिंग वाले तरीके समझाया भी था। बिल्कुल ऐसे ही आप समझेंगे थोड़ा सा और बड़े होके कि क्योंकि अभी आपको स्पेक्ट्रोस्कोपी नहीं आती तो आप समझेंगे कि जब दो ऑर्बिटल्स एक दूसरे के साथ ओवरलैप होते हैं तो बॉन्डिंग ऑर्बिटल जब फॉर्म हो जाते हैं तो उसके बाद एक लेवल आता है कि उनके पास ऑप्शन नहीं बचता, फिर उनको एंटी बॉन्डिंग ऑर्बिटल्स ही बनाने पड़ते हैं। और अब आप कहते हैं ना वो वो वाली बात है ना, ना से भला है कुछ, तो जब उनके पास कोई ऑप्शन नहीं होता तो वो ये नहीं कहेंगे कि नहीं भाई हम एंटी बॉन्डिंग ऑर्बिटल नहीं बनाएंगे, हमें तो बॉन्डिंग ही बनाना है, हम या तो बॉन्डिंग बनाएंगे नहीं तो मर जाएंगे। ऐसा नहीं होता है, ये ऐसे भावुक लोग नहीं होते। ये कहते हैं कि ठीक है यार, अगर हमारे पास बॉन्डिंग बनाने का ऑप्शन ही नहीं बचा है क्योंकि बॉन्डिंग बन चुका है, तो अब हम एंटी बॉन्डिंग बना लेंगे, क्योंकि एंटी बॉन्डिंग भले उससे कम स्टेबल है लेकिन स्टेबल तो है ना, मतलब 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 एज कंपेयर टू अकेले रहने से बढ़िया है कि वो एंटी बॉन्डिंग बना लें, वो आप समझेंगे। बट पॉइंट इज कि भैया बॉन्डिंग और एंटी बॉन्डिंग दो प्रकार के ऑर्बिटल्स बन सकते हैं जब सिमिलर एटम्स एक दूसरे के ऊपर ओवरलैप होते हैं। लेकिन इसको हम डायग्राम्स की फॉर्म में कैसे रिप्रेजेंट कर सकते हैं, यानी हम बात करेंगे अब एमओ डायग्राम्स के बारे में। एमओ डायग्राम्स को हम लोग, <clears throat> ये जो मैंने आपको पढ़ाया ना ये वाला हिस्सा, ये आपके एग्जाम में नहीं आएगा, ये आपके एग्जाम में नहीं आएगा, लेकिन एक फ्लो बनाना बहुत ज़रूरी है, ये समझना बहुत सीधा एमओ डायग्राम से भी शुरू किया जा सकता है, बट वो आपको समझ ही नहीं आता, मजा नहीं आता। एमओ डायग्राम इनको करने के बाद भी आधे से ज़्यादा बच्चों को समझ नहीं आते, तो बिना इसके किए तो किसी को भी समझ ना आता यार। ऑल दो स्कूल्स में करा दिया जाता है, बच्चे रट्टे मार लेते हैं, वो वो तो फिर सर्वाइवल की बात है कि ठीक है इलेवेंथ निकालनी है। एमओ डायग्राम बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। एमओ डायग्राम के दो लेवल होते हैं, एक कि हम सिर्फ एस ऑर्बिटल के लिए बात कर रहे हैं और एक लेवल होता है जब हम पी ऑर्बिटल पे पहुंचते हैं। आज हम सिर्फ एस ऑर्बिटल के ऊपर काम करने वाले हैं। ध्यान सुनना, जब मैं एक दो डायग्राम बनाऊंगा आपको थोड़ा अजीब सा लगेगा, उसके बाद धीरे धीरे फ्लो में आ जाओगे आप, तो थोड़ा सब्र रखना। जैसे मान लो मुझे एमओ डायग्राम बनाना है एच टू का, ठीक है, तो एच टू में एच और एच आता है, तो एच की इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन होती है वन एस वन और इस एच की भी होगी वन एस वन। तो अगर मैं यहाँ पे इनका एमओ डायग्राम बनाऊँ तो यहाँ पे एरो में हम दिखा रहे हैं एनर्जी, इसका मतलब है ऊपर जाते वक्त एनर्जी बढ़ रही है, ठीक है। ये मेरे पास है एक हाइड्रोजन का ऑर्बिटल वन एस वन, ये मेरे पास है एक हाइड्रोजन का ऑर्बिटल वन एस वन। अब जब वन एस वन एस यानी हाइड्रोजन और हाइड्रोजन एक दूसरे के ऊपर ओवरलैप होंगे, ये हाइड्रोजन एक हाइड्रोजन का वन एस, ये एक हाइड्रोजन का वन एस, जब ये एक दूसरे के ऊपर ओवरलैप होंगे तो ओवरलैप होने पे दो प्रकार के ऑर्बिटल्स बना सकते हैं, एक बॉन्डिंग और एक एंटी बॉन्डिंग। अगर ये एनर्जी है तो मैंने ये बताया कि बॉन्डिंग वालों की एनर्जी कम होती है और एंटी बॉन्डिंग वालों की एनर्जी ज़्यादा होती है, ठीक है जी, सिंपल है। अब जब हाइड्रो एस और एस एक दूसरे के ऊपर ओवरलैप होते हैं तो कौन सा बॉन्ड बनाते हैं, सिग्मा बॉन्ड, याद है ना। एस हमेशा सिग्मा बनाता है, पी जो है वो पहले उस पी के पास तीन बॉन्ड बनाने की ताकत होती है क्योंकि उसके पास तीन ऑर्बिटल्स होते हैं, तो पहला वाला सिग्मा बनाता है, बाकी दोनों पाई बनाता है, है ना। तो ये तो फिलहाल सिग्मा ही बनाएगा, एस की बात तो हम अगली क्लास में करेंगे। अब वन एस के पास कितने इलेक्ट्रॉन है, एक, और वन एस के पास एक, तो टोटल कितने इलेक्ट्रॉन हो गए, दो। तो हम वो दो इलेक्ट्रॉन कहाँ भरेंगे, क्या हम उसको बॉन्डिंग में भरेंगे, एंटी बॉन्डिंग में? तो आंसर है बॉन्डिंग में, ऑब्वियसली बात है, क्योंकि बॉन्डिंग स्टेबल होता है। प्लस इसका नाम क्या होगा, इसका नाम होगा सिग्मा वन एस और इसका नाम होगा sigma star one S. Star का मतलब होता है कि वो एंटी बॉन्डिंग है। क्या है, एंटी बॉन्डिंग। इसमें कोई भी इलेक्ट्रॉन नहीं आया क्योंकि टोटल हमारे पास दो ही इलेक्ट्रॉन थे और दो इलेक्ट्रॉन हमने यहाँ भर दिए, तो ये हो गया सिग्मा वन एस टू और ये हो गया सिग्मा स्टार वन एस। नहीं समझ में आया तो एक और एग्जांपल लेंगे, एक्चुअली बहुत ले रहे हैं अभी, आप टेंशन मत लो, दो चार और ले रहे हैं, लेकिन ध्यान रखो कि ये मान लो आया, आ, चलो इसके बजाय अभी माइनस प्लस में नहीं जाते हैं, हम यहाँ बनाते हैं मान लो हीलियम टू। अब हीलियम की इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन वन एस टू और यहाँ पे भी हीलियम की इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन वन एस टू। ये हमारे पास एनर्जी आ गई, ये हमारे पास आ गया वन एस टू और ये भी हमारे पास आ गया वन एस टू। कूल है। अब अगर मैं इन दोनों को एक दूसरे के साथ ओवरलैप करवाता हूँ, इन दोनों को एक दूसरे के साथ ओवरलैप करवाता हूँ, तो ये दो प्रकार के ऑर्बिटल बना सकते हैं। कौन कौन से, बॉन्डिंग और एंटी बॉन्डिंग। ये दो प्रकार के ऑर्बिटल्स बना सकते हैं, कौन कौन से, बॉन्डिंग और एंटी बॉन्डिंग। वन एस टू के पास कितने इलेक्ट्रॉन, एक दो, इसके पास भी एक और दो, टोटल कितने इलेक्ट्रॉन हो गए, चार। तो दो भरेंगे हम बॉन्डिंग में पहले, अब यहाँ जगह बची ही नहीं तो मजबूरी है तो हम चले गए एंटी बॉन्डिंग में। इसका नाम सिग्मा वन एस टू, क्योंकि सिग्मा बॉन्ड बना रहा है और ये सिग्मा ही बना रहा है, लेकिन ये एंटी बॉन्डिंग है तो सिग्मा स्टार, स्टार ऐसे वाला बनाना है, सिग्मा स्टार वन एस टू बन जाएगा।
आप कहोगे तो बहुत सिंपल है, बट मजा कब आएगा जब हम कहाँ पहुंचेंगे बच्चों, पी ऑर्बिटल पे पहुंचेंगे ना, तो ज्यादा मजा आएगा आपको, क्योंकि उसमें सिग्मा बॉन्ड भी बनेंगे और पाई बॉन्ड भी बनेंगे। लेकिन ये अभी बात हुई हाइड्रोजन के लिए, ठीक है। आओ एक और बनाते हैं, फिर एक आप बनाना, ठीक है। तीसरा मैं बना रहा हूँ हाइड्रोजन माइनस एच टू माइनस, और फिर एच टू प्लस आप बनाना। पहले एच टू माइनस मैं बनाता हूँ, ठीक है। अब एच टू माइनस का मतलब क्या है कि पहले एच से काम करेंगे, one S one, one S one, ये हमारे पास एनर्जी आ गई, ये हमारे पास वन एस वन, इसमें एक इलेक्ट्रॉन, ये हमारे पास वन एस वन, इसमें एक इलेक्ट्रॉन। ये दो प्रकार से ओवरलैपिंग कर सकता है, बॉन्डिंग और एंटी बॉन्डिंग। टोटल हमारे पास इलेक्ट्रॉन कितने हैं? आप कहोगे वन एस हाइड्रोजन में एक, हाइड्रोजन में एक, लेकिन माइनस का मतलब क्या है, इसने एक इलेक्ट्रॉन और ले रखा है, तो टोटल तीन इलेक्ट्रॉन हो गए, एक दो इसके और एक किसी और से ले रखा है, किससे पता नहीं, लेकिन टोटल तीन हो गए। तो एक दो और तीन, इसका नाम क्या हो गया, सिग्मा वन एस टू, इसका नाम हो गया सिग्मा स्टार वन एस वन, समझ रहे हो। चलो जी, अब आपको मैं आ, पहले आप चाहिए चाहो तो नोट कर लो, वीडियो को पॉज करके नोट कर लो, वीडियो को पॉज करके नोट कर लो। अब आपको मैं तीस सेकंड दे रहा हूँ, एच टू प्लस का बनाओ जल्दी से, जल्दी से तीस सेकंड एच टू प्लस का बना दो खटाक से। हम्म जल्दी करना भाई। हम्म हम्म जल्दी जल्दी बना दो, चीटिंग मत करना, मतलब कि आप उसी को कॉपी कर दो, बस अपना दिमाग लगाना। हम्म हो गया होगा यार, इतना लंबा चौड़ा खेल तो है नहीं वैसे, हो गया होगा। चलो आओ, पहली बात तो मतलब ठीक है, एक इलेक्ट्रॉन प्लस का मतलब कम ही हुआ है, लेकिन फिर भी अगर ये हाइड्रोजन है तो ये वन एस वन आ गया, ये हाइड्रोजन है, ये वन एस वन आ गया, हम्म ये एनर्जी आ गई, ये हो गया वन एस वन एक इलेक्ट्रॉन, ये भी हो गया वन एस वन एक इलेक्ट्रॉन। अब अगर मैं इससे बॉन्डिंग और एंटी बॉन्डिंग बनवाता हूँ तो टोटल दो इलेक्ट्रॉन थे, लेकिन प्लस का मतलब है एक किसी को दे दिया, दो थे प्लस का मतलब है एक किसी को दे दिया, तो टोटल एक ही तो इलेक्ट्रॉन बच गया।
दो थे, प्लस का मतलब है किसी को दे दिया, तो जब, जब ओवरलैपिंग हो गई तो बचा तो एक ही, तो ये हो गया सिग्मा वन एस वन और ये हो गया सिग्मा स्टार वन एस जीरो, ठीक है। तो ये खेल रहेगा, ओके। तो ये हमारे पास हुआ Chemical Bonding. अगला लेक्चर में हम Chemical Bonding में एमओ को पी के लिए, पी ऑर्बिटल के लिए बात करने वाले हैं, और उसके बाद इसी से ही हम बॉन्ड ऑर्डर, पैरा और डाया के बारे में बात करेंगे। यानी पूरा अगला लेक्चर आप कह सकते हो शायद इसी के ऊपर हो, है ना, और शायद चैप्टर खत्म। फिर एक छोटा सा लेक्चर बचेगा जिसमें बहुत छोटी छोटी बातें हैं, formal charge, bond length, bond angle, कुछ सवाल ले लेंगे एनसीईआरटी के, ठीक है ना, ऐसा कर लेंगे ताकि चैप्टर फुल फ्लेज ये खत्म भी हो जाए, ठीक है जी। तो मिलते हैं अगले लेक्चर में। थैंक यू सो मच, शुक्रिया, bye bye, take care, thank you, thank you.